M S Windows 2007 के इस अध्याय में आज हम सीखने वाले हैं कि computer सिस्टम में जो hard disk होते हैं तो उसमें जितने सारे कभी-कभी क्या होता है दोस्तों, तो जब भी हम computer को फॉर्मेट करते हैं तो कुछ पार्टीशन को अनएलोकेटेड कर देते हैं या फिर मिस्टेकली हो जाता है। तो चलिए हम अनएलोकेटेड जो पार्टीशन होते हैं उसे हम हम रिकवर कैसे करते हैं, हम कैसे यूज में ला सकते हैं। क्या होता है दोस्तों, तो जब भी computer को hard disk को फॉर्मेटिंग होता है तो जितने सारे अनएलोकेटेड जो स्पेस होते हैं वो आपको यूजलेस हो जाते हैं, यूज में नहीं आता है। जब तक उसके हम एलोकेटेड नहीं करेंगे तब तक हम यूज में नहीं ला सकते हैं। तो चलिए इस tutorial में आज हम जितने अनएलोकेटेड आपको मेमोरी है, स्पेस है, उससे आपको क्या करना है, आपको रिकवर करके एलोकेटेड मेमोरी में कन्वर्ट करना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का tutorial. सबसे पहले क्या करते हैं, तो हमें स्टार्ट में क्लिक करना होगा और उसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पे डायरेक्ट हमें कंट्रोल पैनल में जाना होगा। जब भी कंट्रोल कंट्रोल पैनल में जाएंगे तो इसे हम बड़ा कर दे रहे हैं। यहाँ पे आपको सिस्टम एंड सिक्योरिटी, यहाँ पे एक आपको ऑप्शन है, ठीक है, यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिए। जब भी क्लिक यहाँ पे करेंगे तो उसके बाद आपको देख रहे हैं सिस्टम एंड सिक्योरिटी आपको जो विंडो है, इंटरफेस है, यहाँ पे नीचे जो देख रहे हैं create and format hard disk partition. जब भी आप create and format hard disk partition में यहाँ पे आपको लिंक में क्लिक कर देना है। आप जब भी क्लिक करते हैं तो hard disk का जितना पार्टीशन है यहाँ पे क्या होगा, आपको मौजूद होगा। देख रहे हैं यहाँ पे लोडिंग हो रहा है। ये क्या है आपको hard disk का पार्टीशन। यहाँ पे आप क्लियर देख रहे हैं कि ये 97.66 NTFS जो है आपको ये ऑलरेडी आपको क्या है तो एलोकेटेड है, और ये जो बाकी 51.29 GB unallocated है, ठीक है। तो चलिए इससे हम क्या करते हैं, एलोकेटेड करते हैं। इसमें क्या करेंगे हम, सबसे पहले हमें क्या करना होगा, यहाँ पे जो देख रहे हैं यहाँ पे हमें राइट क्लिक करना होगा। जब भी राइट क्लिक करते हैं तो राइट क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे एक आपको विंडो ओपन होगा जहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस है और यहाँ पे जो आपको न्यू सिंपल वॉल्यूम है यहाँ पे आपको क्या कर देना है, क्लिक कर देना है। जब भी यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये एक अलग इंटरफेस डिस्प्ले होगा और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि new simple volume wizard dialog box, और इसमें क्या है, this wizard help to create a simple volume on a disk, a simple volume can only be on a single disk. आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पे नेक्स्ट में क्लिक कर देना है, ठीक है। जब भी नेक्स्ट में क्लिक करेंगे तो एक अलग सा इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे आपको शो कर रहा है कि मैक्सिमम डिस्क स्पेस, ये जो ऑन एलोकेटेड का जो डिस्क का स्पेस है ये 52,524 MB है, ठीक है। आपको आ, यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे टोटल है। इसे हम आ, अगर चाहे तो हम दो ठो पार्टीशन भी कर सकते हैं, जितने आपको एलोकेटेड कर सकते, जितने पार्टीशन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम एक ही पार्टीशन करते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। जब भी आप नेक्स्ट में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे assign the following drive letter, यहाँ पे आप डी ड्राइव बनाना चाहते हैं, कौन सा ड्राइव बनाना चाहते हैं, आप यहाँ से चूज कर सकते हैं, ठीक है, लेवल के लिए। उसके बाद माउंटेड इन द फ्लोइंग, यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको क्या कर देना है, आपको यहाँ पे नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। जब भी नेक्स्ट में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जो एक फॉर्मेट पार्टीशन है, एन टी एफ एस है, ठीक है। डिफ़ॉल्ट यहाँ पे आपको डिफ़ॉल्ट रखना है, ठीक है। यहाँ पे क्या करना है आपको डिफ़ॉल्ट रखना है। अब यहाँ पे जो वॉल्यूम लेवल है आपको, तो यहाँ पे क्या करेंगे, मान लीजिए हम कुछ दे, दे रहे हैं यहाँ पे न्यू एलोकेटेड, ठीक है, न्यू एलोकेटेड डिस्क पार्टीशन, ठीक है, जस्ट इसका नेम दे रहे हैं, ठीक है, न्यू एलोकेटेड डिस्क पार्टीशन, इसको जस्ट हम नेम दे रहे हैं। उसके बाद क्या करना है आपको, क्लिक ऑन नेक्स्ट बटन में क्लिक कर देना है, बहुत ही सिंपल है। उसके बाद जब भी आप क्लिक ऑन फिनिश में क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख रहे हैं क्या हुआ, यहाँ पे आपको कुछ टाइम लेगा, यहाँ पे आपको फॉर्मेटिंग हो रहा है, देख रहे हैं आपको फॉर्मेटिंग हो चुका है, यहाँ पे फॉर्मेटिंग अभी हो रहा है और कुछ ही देर बाद में आपको क्या होगा, ये आपको एलोकेटेड हो जाएगा। हाँ, इससे आप इजीली आप यहाँ से आप काम कर सकते हैं। हम सी ड्राइव जब भी ओपन करेंगे तो यहाँ पे आप इजीली दिखाएगा, देख रहे हैं यहाँ पे हेल्दी आपको यहाँ पे प्राइमरी पार्टीशन, ठीक है, प्राइमरी पार्टीशन हो चुका है और ये पार्टीशन का नाम है new allocated disk partition D fifty one point two nine G B N T F S, ठीक है। अब यहाँ से आप रिफ्रेश कर सकते हैं, देख, देख सकते हैं, यहाँ भी देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जब भी रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा अभी न्यू एलोकेटेड डिस्क यहाँ पे है ही, ठीक है, फिर भी वन पॉइंट टू नाइन। जब भी इसे क्लोज करते हैं तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं, इसे क्लोज कर देते हैं, इसे क्लोज कर देते हैं और जब भी mycomputercourse में जाएंगे ओपन करेंगे तो यहाँ पे देख रहे हैं आपको ये पहले नहीं था, मतलब पहले यूज में नहीं था। जब तक आप इसे एलोकेटेड आपको डिस्क नहीं बना पाएंगे तब तक आप यूज नहीं कर सकते। अब आप इजीली यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज़ में करेंगे, जब भी प्रॉपर्टीज़ में तो यहाँ पे देख रहे हैं बिल्कुल सब खाली है, ठीक है। ये न्यू आपको पार्टीशन हो चुका है, पहले एक ही पार्टीशन था, ठीक है। तो इस तरह हम किसी भी अनएलोकेटेड आपको जो स्पेस है उसे एलोकेटेड कर सकते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ आज का tutorial यहीं पर ख़त्म होता है और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, एक दूसरे के साथ SHARE करें और नई यूट्यूब वीडियो पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करें। अगर किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हो तो हमारे बहुत सोशल मीडियाज़ है, आप COMMENT कर सकते हैं ताकि मैं सोल्यूशन कर सकूं। धन्यवाद।